दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप जो digital wellbeing होता है, जो उसमें स्क्रीन टाइम दिखाता है, उसको आप अपनी screen Par kaise ला सकते हैं ताकि आप screen पर ही वो देख सकें। वैसे तो आप जब अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाते हैं, यहाँ पर करते हैं नीचे की ओर स्क्रॉल, यहाँ पे आपको digital wellbeing and parental controls का ऑप्शन दिखाता है। आप जब इस पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर स्क्रीन टाइम जो है दिखा देता है, इस टाइप से कितना है। उस पर क्लिक करके आप जो है आपको ऐप वाइज भी दिखा देता है, ठीक है। तो यही आप चाहते हैं कि आपकी screen पर दिखाए, home screen पे, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली अपनी home screen पर टैप करना है थोड़ी देर, ओके। Screen पर टैप करते ही आपको विडजेट्स का ऑप्शन एक दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पर आपको digital wellbeing करके एक ऐप कोई दिखाएगा, ठीक है। अभी हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आपको दिखाते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने स्क्रॉल किया नीचे, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये digital wellbeing करके एक स्टिकर टाइप से विडजेट जो है वो दिखा रहा है। आपको क्या करना है, आपको इस पे टैप करना है थोड़ी देर, है टैप करके इसको जहां पर भी अपनी screen पर रखना है वो आप रख दीजिए, ठीक है। इधर रखना है तो फिर आप इसको आ, इधर साइड ले जा सकते हैं। इसको अगर आपको उधर साइड ले जाना है तो आप क्या करिए, screen पर थोड़ी देर टैप करिए और यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसको जिधर भी सेट करना है आप उसमें यहाँ पे इस टाइप से डाल दीजिए। जैसे यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया, ठीक है, तो ये इधर पहुंच गया। अब यहाँ पे आपको screen पर यहाँ पे दिखाएगा टाइम, आप इस पर क्लिक करके यहाँ पर ऐप वाइज भी देख सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।